नमस्ते छत्तीसगढ़, मैं हूं आपके साथ आदर्श तिवारी। Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की। इस मौके पर छत्तीसगढ़ के cm bhupesh baghel भी मौजूद रहे। उन्होंने BJP पर निशाना साधा। सीएम बघेल ने कहा कि BJP देश और समाज को तोड़ने का काम कर रही है, हम जोड़ने का काम कर रहे हैं। भूपेश बघेल से बात की हमारे संवाददाता मोहित राज दुबे ने।
यात्राओं के इतिहास में Congress ने आज नई इबारत कन्याकुमारी से लिख दी है। Rahul Gandhi ने एलगार कर दिया है कि 3500 किलोमीटर की यात्रा कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक करेंगे और उसमें सहभागिता निभा रहे हैं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी। इस वक्त खास बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीधे कन्याकुमारी से। अभी आपने हमने भाषण आपका भी सुना और जिस तरीके से आपका भी भाषण और Rahul Gandhi का भी भाषण कहीं ना कहीं समायोजित हो रहा था कि एलगार कर देते हैं, भारत को जोड़ लेते हैं, क्या मैसेज है आपका?
देखिए, राहुल जी ने जो बात कही तिरंगा के बारे में, ये तिरंगा है पूरे देश को, देश का प्रतिनिधित्व करते हैं और बहुत सारी बातें उन्होंने कही। और ये कन्याकुमारी वो जगह है जहाँ तीन समुद्रों का संगम होता है। हम वैसे भी तीन नदियाँ जहाँ मिलती है उसे पवित्र मानते हैं, ये तो तीन समुद्रों का संगम है। और यहीं से विवेकानंद जी शिकागो गए थे और पूरे दुनिया को ये बताया कि वसुधैव कुटुम्बकम की बात उन्होंने कही है। और उन्होंने ये कहा कि दुनिया भर के जो सताए हुए लोग हैं, धर्म जाति के लोग हैं, उसको आश्रय देने वाला भारत है। और आज भारत को तोड़ने का काम जो अंग्रेजों की नीति है उसको अपनाते हुए भारत को तोड़ने का काम कर रहे हैं, समाज में जहर घोलने का काम कर रहे हैं। और उसको ख़त्म करने के लिए जो मूल मुद्दे हैं आम जनता के, चाहे वो गरीबी हो, भुखमरी हो, चाहे <coughs> बेरोजगारी हो, महंगाई हो, इन मुद्दों को लेकर राहुल जी पदयात्रा कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा यहाँ कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक के।
कश्मीर तक पहुंचेंगे और कई रुका उसमें खासतौर पे हर जगह मिलेंगे, मुलाकात करें, ऐसा पहली बार हो रहा है। यात्राओं का अगर इतिहास देखें तो ऐसी यात्रा हिंदुस्तान में बहुत कम देखी गई है। किस तरीके से आप कहेंगे सियासी रूप में भी इसको देखा जा रहा है?
देखिए, ये वो जगह है जहाँ आदि जगत गुरु शंकराचार्य जी यहाँ से लेके बद्रीनाथ तक पदयात्रा किए थे। विवेकानंद जी 12 साल तक के पूरे हिंदुस्तान का भ्रमण किया था। गांधी जी, विनोबा जी, ये पूरा पदयात्रा करके पूरे समाज को, देश को जोड़ने का काम किया है। आज Rahul Gandhi जी पदयात्रा के माध्यम से जो वर्षों, हजारों साल से पुरानी हमारी जो परंपरा है पदयात्रा की, और उससे हिंदुस्तान जुटता है, और उस परंपरा को लेकर राहुल जी निकले हैं, तो मैं समझता हूं कि इससे पूरे हिंदुस्तान को फ़ायदा होगा, देश को फ़ायदा होगा।
क्या माना जाए कि टारगेट 2024 है, क्योंकि सियासी मायने भी निकाले जा रहे हैं?
वो निकालने वाले निकालें, लेकिन आज समाज में जो जहर बोया जा रहा है, उससे ख़त्म कौन करेगा? हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि देश की आज़ादी दिलाने वाली पार्टी Congress पार्टी है, तो हमारी जिम्मेदारी ये समाज में यदि विद्वेष फैलाया जा रहा है, जहर घोलने काम किया जा रहा है, तो उसे मिटाने का काम भी हमारा है।
लेकिन असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि Rahul Gandhi को यात्रा पाकिस्तान से शुरू करना चाहिए।
हाँ, ये अभी नया मुल्ला है, ज़्यादा प्याज खा रहा है। कांग्रेसी थे, अब भाजपा में गया है तो उसे ज़्यादा बताना पड़ेगा। संघ के कार्यालय में जाके नक्शा देखो अखंड भारत का, उस अखंड भारत में बंगाल भी है, श्रीलंका भी है, नेपाल भी है, भूटान भी है, म्यांमार भी है, तो आ, पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी है। और यही भाजपा भाजपाई और RSS के बोलते हैं कि ये मुसलमान को पाकिस्तान भेज दो। अब जब पाकिस्तान उसको भेज दोगे और उसके बाद पाकिस्तान को अखंड भारत में मिला लोगे तो मतलब क्या हुआ? तो ये मूर्ख बनाने का काम कर रहे हैं। इस बात को समझें और बताएं उसका उद्देश्य क्या है। तो ये उसी भाषा को बोल रहे हैं ये। तो ये जनता मूर्ख नहीं है जो हेमंता शर्मा की बात ना समझे।
लेकिन सवाल एक और है, Rahul Gandhi संगठन का चुनाव चल रहा है और संगठन के चुनाव में Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग चल रही है। यात्रा अपने आप में ऐतिहासिक है जो आप कह रहे हैं, तो क्या माना जाए कि यात्रा के दौरान Rahul Gandhi अध्यक्ष भी बन जाएंगे?
हम लोग तो चाहते हैं कि Rahul Gandhi जी अध्यक्ष पद स्वीकार करें, शुरू से बोल रहे हैं, और यदि ऐसा होता है तो बहुत अच्छी बात है।
कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, आपसे समझना महत्वपूर्ण होगा, कि Rahul Gandhi को रिलॉन्च करने की कोशिश है और अध्यक्ष भी बना दिया जाएगा साथ में।
देखिए, Rahul Gandhi स्थापित नेता हैं, वो चाहते तो 10 साल हम सरकार में थे, मंत्री बन सकते थे, प्रधानमंत्री बन सकते थे। उन्हें सत्ता लोलुपता कभी रही नहीं है। उनकी चिंता हमेशा देश की रही है, संगठन की रही है, और संगठन के भी जिम्मेदारी वो निर्वहन करते रहे। और सबसे बड़ी बड़ी बात यह है कि जो हमारी परंपरा है, देश को जोड़ने की परंपरा है, सबको जोड़ें तब देश आज़ाद हुआ। आज जहर घोलने का जो काम कर रहा है, तो जहर को ख़त्म करने का काम राहुल जी ने अपने हाथों लिया है और भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हैं।
एक आंकड़ा आया सामने कि छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी बहुत कम है दूसरे राज्यों के मुकाबले, लेकिन उसी बेरोजगारी को लेकर खासतौर पर दूसरे राज्यों और देश में आप निशाना मंचों से साधते रहे, Rahul Gandhi साधते रहे। ये यात्रा भी बेरोजगारी महंगाई के खिलाफ है।
जी, राहुल जी के ही फार्मूला है जो 2018 में हम छत्तीसगढ़ में हमारे आए थे और उन्होंने किसानों के हित में बात कही थी, ऋण माफ़ी की बात कही थी। आ, हमारे यहाँ आदिवासी हैं, चवालीस प्रतिशत जंगल है, लघु उपज भी बहुत होता है, तो उसके संग्रहणकर्ताओं को सही कीमत मिले तो वो सब मिल रहा है, इसका से बेरोजगारी दर कम है।
आपका एक बड़ा मैसेज वायरल हो रहा है, रबड़ी और रेवड़ी। <laughs> आप ये कहाँ से आपने सोच के रबड़ी और रेवड़ी का नया फार्मूला निकाल दिया?
देखिए, यदि हम किसानों के ऋण माफ़ी करते हैं तो भाजपा या केंद्र सरकार के नज़र में रेवड़ी है। यदि चार हज़ार रुपये प्रति मानक बोरा के दर से तेंदू पत्ता खरीदते हैं तो रेवड़ी है। यदि राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत नौ हज़ार रुपये एकड़ दे रहे हैं तो रेवड़ी है। गरीबों को यदि पैंतीस किलो अनाज हर हर महीने एक रुपया की कीमत पे दे रहे हैं तो रेवड़ी है। राजीव गांधी भूमिहीन श्रमिक न्याय योजना के तहत सात हज़ार रुपये सालाना दे रहे हैं तो वो रेवड़ी है। यदि हम गोधन न्याय योजना के तहत दो रुपये किलो में गोबर खरीद रहे हैं, यदि ये रेवड़ी है तो अपने चहेते उद्योगपतियों के दस लाख करोड़ रुपया आपने माफ़ किया है तो फिर वो रबड़ी ही होगा।
एक आखिरी सवाल पूछूंगा, कन्याकुमारी की इस पवित्र धरती पर आप भी मौजूद हैं, हम भी मौजूद हैं, क्या नई इबारत लिखी जाएगी? क्या एक नई, एक नया सवेरा Congress के भीतर एक पुनर्जन्म दिखाई देने वाला है?
देखिए, ये जो यात्रा है वो इससे स्पष्ट हो जाएगा कि देश की अखंडता, एकता और अखंडता के साथ कोई खिलवाड़ नहीं कर सकेगा। देश एकजुट है, ये संदेश इस यात्रा के माध्यम से निकलेगा और मूल समस्याओं पर लोगों को क्या का ध्यान आकर्षित होगा। और तीसरी बात यह है कि Rahul Gandhi जी इस देश के भविष्य हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
एक्सक्लूसिव बातचीत हमसे कर रहे थे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कन्याकुमारी में। उनका साफ कहना है कि ये जो यात्रा है भारत जोड़ो यात्रा, ये नई इबारत, नया इतिहास लिखने जा रही है। वीडियो जर्नलिस्ट जयराम यादव के साथ मोहित राज दुबे।